Everyone, welcome to B P S Adda. B P S Adda पर आप सभी का स्वागत है। Sixty seventh BPSC prelims और बिहार सीडीपीओ प्रीलिम्स को देखते हुए Bihar special का एक अलग सीरीज bpsc Adda पर शुरू किया गया है, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। क्योंकि अगर आप Bihar special की तैयारी अपने प्रिपरेशन में नहीं करते हैं तो आप समझिए कि आपकी जो तैयारी है वो अधूरी है, क्योंकि Bihar special से देखा गया है कि काफ़ी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। सो अगर आप bpsc prelims की बात करें तो bpsc prelims में लगभग पच्चीस क्वेश्चंस आपको Bihar special से मिल जाएंगे। तो अगर आप Bihar special की तैयारी को इग्नोर करके चलेंगे तो आप रिजल्ट जो है अनएक्सपेक्टेड आपका आने की संभावना रहेगा। तो इसीलिए आपकी तैयारी एक सही दिशा में चले, इसीलिए Bihar special का एक अलग से सीरीज bpsc Adda के द्वारा चालू किया गया है। यह लेक्चर टू है। लेक्चर वन को ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है और लेक्चर वन काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें हमने सेंसस को कवर किया था, जहां से कोई भी एग्जाम ले लीजिए, चाहे bpsc ले लीजिए, सीडीपीओ ले लीजिए, बीएसएससी ले लीजिए या बिहार एसआई ले लीजिए, प्रत्येक एग्जाम में या टीचर का एग्जाम दे रहा हूँ, प्रत्येक एग्जाम में वहाँ से अर्थात सेंसस वाले प्रश्नों से एक प्रश्न तो पक्का रहता है। सो, अगर आप में से किन्हीं ने नहीं देखा है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उसे देख सकते हैं। Sixty seventh BPSC prelims करके एक प्लेलिस्ट तैयार किया गया है, वीडियो उसमें अवेलेबल है। उसके अलावा उसका लिंक मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए एक जनरल व्यू बिहार का सामान्य ज्ञान का, आज का जो लेक्चर है हमारा उसमें हम एक जनरल व्यू, आपको बेसिक आइडिया क्या होना चाहिए बिहार के बारे में, उस पर चर्चा करेंगे और कुछ मैप का भी हम मदद लेंगे, सो that आपकी ओरिएंटेशन जो है बिहार के बारे में एकदम पिक्चर क्लियर हो जाए। और अगर कोई क्वेश्चन उससे पूछा जाता है तो आप बना के आए, आप क्वेश्चन छोड़ के ना आए। सो हमारी कोशिश ये रहेगी कि आपको एक ओरिएंटेशन जो है पूरी अच्छे तरीके से दिया जाए। सो पेन और पेपर लेके बैठें, सो that अगर कुछ नोट करने की बारी आए तो आप नोट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का सेशन। सबसे पहले हम एक जनरल ओवरव्यू देखेंगे, राइट। बेसिक क्वेश्चंस को हमेशा इग्नोर किया जाता है, उस चीज़ को नहीं करना है। एक बेसिक क्वेश्चंस सबसे पहले आप यहाँ देख रहे होंगे, यहाँ आप देखिए ये जो सिंबल है, राइट, जो ट्री और स्वास्तिक वाला जो सिंबल है ये बिहार का सिंबल है। तो सबसे पहले नाम, तो अगर हम नाम की बात करें, जस्ट होल्ड ऑन, अगर हम नाम की बात करें, है ना, तो नाम क्या है? बिहार। अब बिहार नाम कैसे पड़ा? संभवतः ये जो नाम है वो कैसे पड़ा? बौद्ध बिहार, ठीक है, जो बौद्ध विहार है उसकी अधिकताओं के कारण। तो जो बौद्धों का रहने का जो स्थान था यहाँ पर वो बौद्ध विहार था, और उन बिहार के अधिकताओं के कारण बिहार का नाम बिहार पड़ा। एक चीज। दूसरी चीज इसकी स्थापना। अब स्थापना की अगर हम बात करते हैं तो बिहार की जो स्थापना बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को हुआ था। अब इसकी इतिहास ये है कि अर्लियर बंगाल, ओडिशा और बिहार ये तीनों एक ही प्रांत में थे, लेकिन बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को, ठीक है, बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को यह बंगाल से क्या हो गया? विभाजित हो गया। और जब बंगाल से विभाजित हुआ तो बिहार और ओडिशा दोनों एक ही प्रांत में थे। ध्यान दीजिएगा, फिर से एक बार मैं रिपीट कर देता हूं, यहाँ सब बेसिक सा क्वेश्चन है और हमेशा कंफ्यूजन क्रिएट रहता है। बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह का जो स्थापना दिवस है बिहार का, वो वो दिवस है जब बिहार और उड़ीसा साथ में बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग हुआ था, राइट। और सबसे लास्ट में अगर आप देखेंगे तो बिहार से थोड़ा सा एक बार मैं यहाँ डिवीजन की बात कर दूं तो सबसे पहले आपने देखा कि बंगाल, उड़ीसा और बिहार तीनों एक ही प्रांत में थे और पहली बार बिहार का जो बंटवारा हुआ था बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह में, जब यह बंगाल से अलग हुआ। उसके बाद बिहार से उड़ीसा उन्नीस सौ छत्तीस में अलग हुआ था। बिहार से उड़ीसा कब अलग हुआ था? उन्नीस सौ छत्तीस को। और इस तरह से एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को बिहार एवं उड़ीसा दोनों अलग अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आए। तो सबसे पहले आपने देखा कि बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बंगाल से बिहार और उड़ीसा अलग हुए। उसके बाद बिहार से उड़ीसा अलग हुआ। बिहार तो वही रहा, लेकिन बिहार से उड़ीसा अलग हो गया। और इस तरह से एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को बिहार और उड़ीसा अलग अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आए। उसके बाद आप देखेंगे कि एक विधेयक आया था दो हज़ार ईस्वी में। दो हज़ार ईस्वी में एक विधेयक आया और इस विधेयक के पास होने के बाद बिहार से पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड अलग हो गया।
झारखंड क्या हो गया? अलग हो गया। सो, ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है। ये जो मैंने आपको इतिहास बताया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। तो बेसिक से एक बार फिर से रिवीजन कर देता हूँ। सबसे पहले बाईस मार्च उन्नीस सौ बारह को बिहार का स्थापना दिवस, वो इसलिए क्योंकि बंगाल प्रेसिडेंसी से बिहार और उड़ीसा अलग हुए। There after you will see कि उन्नीस सौ छत्तीस में बिहार से उड़ीसा अलग हो जाता है और इस तरह से एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को बिहार और उड़ीसा दोनों अलग अलग अस्तित्व में आते हैं। उसके बाद अगेन बिहार का बंटवारा होता है, राइट। और इसका जो दक्षिणी प्रांत है, बिहार का जो दक्षिणी प्रांत है झारखंड, वो पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी, डेट याद रखिएगा झारखंड कब अलग हुआ था, पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को झारखंड का दक्षिणी भाग यानी सदर्न पार्ट बिहार से अलग होता है और उसका नाम रहता है झारखंड, ठीक है। यानी बिहार का दक्षिणी भाग बिहार से अलग होके क्या बन जाता है? झारखंड बन जाता है। इस तरीके से पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड अस्तित्व में आता है। I hope इतनी बातें आपको समझ में आई होगी। चलिए अब अगला हम बात करते हैं बिहार की राजधानी का। तो अब हम थोड़ा सा फास्ट चलेंगे। बिहार की राजधानी पटना है। बिहार का जो राजधानी है वो क्या है? पटना है। बिहार का राजकीय भाषा हिंदी है, द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है। अगर आपसे राजकीय भाषा पूछा जाता है तो हिंदी, द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू। वहीं बिहार का राजकीय वृक्ष जो है वो पीपल है, ठीक है। बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? पीपल है। राजकीय पुष्प क्या है? गेंदा है। बिहार का राजकीय पुष्प गेंदा, राजकीय वृक्ष पीपल, राजकीय पक्षी गौरैया और राजकीय पशु बैल, राजकीय मछली मांगूर। अगर आपसे राजकीय गीत के बारे में पूछे तो मेरे भारत के कंठार तुझको सत सत बंदन बिहार, ये बिहार का राजकीय गीत है, यानी राज्य का जो गीत है वो है मेरे भारत के कंठार तुझको सत सत बंदन बिहार, ये बिहार का राजकीय गीत है। राज्य की प्रार्थना की अगर हम बात करें तो मेरी रफ्तार पर मेरी रफ्तार पे सूरज की किरण राज करे, तो मेरी रफ्तार पे सूरज की किरण राज करे, ये बिहार का बिहार राज्य का प्रार्थना है। वहीं राज्य का गीत है मेरे भारत के कंठार तुझको सत सत बंदन बिहार। तो यहाँ तक अगर हम आगे बात करें तो अब हम थोड़ा सा राजनीतिक परिचय की बात कर लेते हैं। यह भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए जो भी चीज़ें मैं आपके सामने रख रहा हूँ वह आपके जो जनरलाइज व्यू है उसको बहुत ही क्लियर करने वाला है। तो चलिए अब हम राजनीतिक परिचय या अर्थात बिहार राज्य का जो राजनीतिक परिचय है उसकी बातें कर लेते हैं। अगर हम कुल जिलों की संख्या की बात करें तो जैसा कि आपको मालूम है कि बिहार में कुल जिलों की संख्या कितना है, अड़तीस है।
हम मैप भी देखेंगे। मैप एक ऑलरेडी बिहार के अड़तीस जिलों का पूरा विभाजन बहुत ही आसान भाषा में समझाया हुआ है, आप उसे जाके Bihar special वाला सीरीज में देखिए, बहुत अच्छा लगेगा आपको। पूरे अड़तीस जिलों को किस तरीके से आपको याद रखना है मैंने उसमें बहुत आसान भाषा में समझाया। दस मिनट का वीडियो होगा, वह आपके लिए काफ़ी फ्रूटफुल होने वाला। उसका भी लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, आप उसे भी जाके एक बार ज़रूर देखिएगा। चलिए, तो कुल जिलों की संख्या अगर हम बात करें तो कुल जिलों की संख्या है अड़तीस, राइट। टोटल डिस्ट्रिक्ट की संख्या कितना है? अड़तीस। एक ओवरव्यू आपको मालूम होना चाहिए। अनुमंडल, अनुमंडलों की कुल संख्या है एक सौ एक। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे कि बिहार में कुल अनुमंडलों की संख्या क्या है, तो एक सौ एक। बिहार में कुल जिलों की संख्या क्या है, तो अड़तीस। प्रमंडलों की संख्या क्या है? अगर प्रमंडल पूछा जाता है तो प्रमंडलों की संख्या होता है कोसी। अच्छा, अनुमंडल, प्रमंडल ये सब क्या है? एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन होता है। एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन होता है। एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन कहने का मतलब ये होता है कि प्रशासनिक विभाजन, प्रशासन में सहूलियत की वजह से जिला, उसके बाद प्रमंडल, उसके बाद अनुमंडल। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं हायरार्कियल अगर हम चले कि जिला, प्रमंडल और then अनुमंडल, ठीक है। कहने का मतलब अगर आप एक जिला है, एक पूरा राज्य है ना, सो अगर बिहार का आप एक मैप ओवरव्यू ड्रॉ कीजिए तो इस अड़तीस जिलों में टोटल अड़तीस जिलों को it is not possible कि यहां से बैठ के और पूरे पर नजर रखा जाए, राइट। तो इसीलिए प्रशासनिक क्या होता है, प्रशासनिक डिवीजन कर दिया जाता है, है ना। तो प्रशासनिक जब डिवीजन करिएगा तो उसमें क्या है, टोटल अनुमंडलों की बात आएगा तो अनुमंडलों की संख्या एक सौ एक हो जाता है। वहीं प्रमंडलों की संख्या बोलेगा, देखिए प्रमंडल की संख्या अगर बोलेगा तो प्रमंडलों को कुल नौ प्रमंडल में डिवाइड किया गया है। उस नौ प्रमंडल का नाम क्या क्या है? कोसी, दरभंगा, तिरहुत, सारण, भागलपुर, मगध, पटना, पूर्णिया और मुंगेर। एक और फिर से देख लीजिए, कोसी, दरभंगा, तिरहुत, सारण, भागलपुर, मगध प्रमंडल, पटना प्रमंडल, पूर्णिया प्रमंडल और मुंगेर प्रमंडल। ये कुल नौ प्रमंडलों की संख्या है। जो मैप वाला वीडियो है उसमें हमने प्रमंडलों को कवर किया है। राजस्व गांवों की संख्या की अगर हम बात करें तो राजस्व गांव की संख्या है चार हजार पाँच सौ एक सौ तीन। वहीं लोकसभा में सीटों की संख्या आपने लोकसभा का नाम सुना होगा, तो लोकसभा में बिहार से सीटों की संख्या है चालीस, वहीं राज्यसभा में सीटों की संख्या है सोलह। ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है लोकसभा में, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगर हम राजस्व गांव की बात करें तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना कि ये लोकसभा, अगर इन कंपेरिजन करें तो। तो लोकसभा में सीटों की संख्या चालीस और वहीं राज्यसभा में सीटों की संख्या सोलह। लोकसभा में अनुसूचित जाति, लोकसभा में अनुसूचित जाति के आरक्षित सीट बिहार से कितने हैं? छह। बिहार का जो विधान परिषद है, बिहार विधानसभा है, तो बिहार में जो लेजिस्लेटिव जो चीज़ें हैं वो क्या है? विधानमंडल जो है वो द्विसदनीय है। बिहार का विधानमंडल जो है वो दो सदनीय है। दो सदनीय कहने का मतलब ये होता है कि यहाँ विधान परिषद है यानी काउंसिल, लेजिस्लेटिव काउंसिल और लेजिस्लेटिव असेंबली यानी विधानसभा दोनों है। सो विधानमंडल द्विसदनीय है, विधान परिषद और विधानसभा दोनों बिहार में मौजूद है। विधानसभा में अगर आपसे सीटों की संख्या पूछता है तो विधानसभा में सीटों की संख्या दो सौ तैंतालीस है। कितना है? दो सौ तैंतालीस है। वहीं विधान परिषद में आपसे सीटों यानी काउंसिल्स में सीटों की संख्या अगर पूछता है तो वो पचहत्तर है। एक बार फिर से, विधानसभा में सीटों की संख्या दो सौ तैंतालीस और विधान परिषद, विधानसभा के लिए डायरेक्ट इलेक्शन होता है लेकिन विधान परिषद के लिए डायरेक्ट इलेक्शन नहीं होता है। तो विधान परिषद में सीटों की संख्या पचहत्तर। विधानसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या अड़तीस, वहीं लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित सीटों की संख्या बिहार से छह। विधानसभा में अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति के लिए सीटों की संख्या दो। ठीक है, तो यहां तक कोई दिक्कत एक बार फिर से देख लीजिए जल्दी से। बिहार में कुल जिलों की संख्या अड़तीस, बिहार में कुल जिलों की संख्या अड़तीस, अनुमंडलों की संख्या एक सौ एक, प्रमंडलों की संख्या नौ, कोसी, दरभंगा, तिरहुत, सारण, भागलपुर, मगध, पटना, पूर्णिया और मुंगेर प्रमंडल है। राजस्व ग्रामों की संख्या चार हजार पाँच सौ एक सौ तीन, लोकसभा में सीटों की संख्या चालीस, राज्यसभा में सीटों की संख्या बिहार से सोलह, लोकसभा में अनुसूचित जाति के आरक्षित सीटों की संख्या बिहार से छह। विधानमंडल की अगर हम बात करें तो द्विसदनीय यानी विधान परिषद और विधानसभा दोनों मौजूद। विधानसभा में सीटों की संख्या टोटल दो सौ तैंतालीस और विधान परिषद में सीटों की संख्या पचहत्तर। विधानसभा में अनुसूचित जाति का आरक्षित सीटों की संख्या अड़तीस, वहीं विधानसभा में अनुसूचित जनजाति के आरक्षित सीटों की संख्या दो। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको।
और अगर आपसे पूछे कि बिहार में महानगरों की संख्या कितनी है, मान लेते हैं कि क्वेश्चन इस तरीके से कर दे कि बिहार में कुल महानगरों की संख्या कितनी है, तो एक ही महानगर है बिहार में, ठीक है। बिहार में महानगरों की कुल संख्या अगर आपसे पूछे तो कितना है? एक, और वो कौन है? पटना। सो महानगरों की संख्या एक है और वो है पटना, राइट। रेस्ट ऑल आप को मैं बता दूं कि जो भी important political point of view से था वो मैंने कवर कर दिया। तो आइए अब हम भौगोलिक दृष्टि से अर्थात बिहार का भौगोलिक परिचय को जान लेते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यह जो सेक्शन है बहुत ही ज़्यादा आपके लिए खास है। तो आइए इसको थोड़ा सा मूव कर लेते हैं पहले, उसके बाद आपको मैप के साथ साथ बिहार के भौगोलिक परिचय के बारे में बता देते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आप यहाँ देख रहे होंगे, बिहार के राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले कुल राज्यों की संख्या। बहुत बेसिक क्वेश्चन है। कुल कितने ऐसे राज्य हैं जो बिहार के सीमा को टच करते हैं? तो आप यहाँ देख रहे होंगे ये बिहार का आपको मैप है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा उत्तर प्रदेश, यानी बिहार के पश्चिम में कौन सा है? उत्तर प्रदेश। वहीं बिहार के पूरब में आपको दिख रहा होगा West Bengal. This is the only state in east which touches the border of Bihar. वहीं अगर साउथ की बात करें अर्थात दक्षिण की बात करें तो यहाँ आपको दिख रहा होगा Jharkhand, right. So there are total only three state जो कि बिहार के राज्य को यानी बिहार को टच करता है। बिहार राज्य को टच करता है, बिहार के राज्य को नहीं बल्कि बिहार राज्य को टच करता है, यानी बिहार राज्य की सीमा को टच करता है। आपको याद हो गया होगा। सो, कौन कौन है? बिहार के पूरब में पश्चिम बंगाल, बिहार के पूरब में पश्चिम बंगाल, पश्चिम में उत्तर प्रदेश और दक्षिण में झारखंड। वहीं बिहार के अगर हम बात करें यहीं पर थोड़ा सा कि उत्तर में कौन पड़ता है, तो उत्तर में पड़ता है आपको नेपाल, जो कि एक देश है। तो एकमात्र देश जो बिहार के सीमा को टच करता है वो है नेपाल। सो बिहार के उत्तर में कौन सा है? नेपाल, पश्चिम में उत्तर प्रदेश, दक्षिण में झारखंड और पूरब में पश्चिम बंगाल। अब आइए एक एक करके हम देखते हैं। वैसे कितने बिहार का जिला है जो झारखंड से टच करता है? यहां देखिएगा बिहार के वो कौन कौन से जिला है जो झारखंड से टच करता है और टोटल नंबर कितने हैं। तो रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। कितने हो गए? तीन, तीन छः और दो आठ। सो टोटल आठ जिला जो है बिहार का वो झारखंड से टच करता है। वो कौन कौन है यहां आप मैप में देखिए। रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा और ये जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार। यहाँ देखिएगा, यहाँ से आपको बॉर्डर वेस्ट बंगाल का टच करता है। सो कटिहार, यहाँ से इस तरफ से कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद और रोहतास। सो ये आठ ऐसे ज़िले हैं बिहार के जो झारखंड से टच करते हैं। इसलिए मैं बता रहा हूँ, एक बार फिर से देख लीजिएगा, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद और रोहतास, यहाँ से ओके। और यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आने वाला है आपके लिए, ध्यान दीजिएगा। तो इसको थोड़ा सा मैं रब कर दे दूँ सो that आपके लिए क्लियर हो जाए। ओके, चलिए, तो हम आपने देखा कि बिहार के कुल आठ जिला, बिहार के कुल आठ डिस्ट्रिक्ट जो है वो झारखंड से टच करता है। ठीक है, आपने उसका नाम देख लिया, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, नवादा, गया, औरंगाबाद और रोहतास। एक बार फिर खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा, मैप बनाकर अपने आप याद हो जाएगा ये। एक बार जरूर कोशिश कीजिएगा, मैप बिहार का इस तरह से एक रफ बना लीजिए और और उसमें फिर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। सो अगला हम हमारा जो प्रश्न है वो क्या है, अगला जो प्रश्न है वो ये कि उत्तर प्रदेश से बिहार के कितना जिला स्पर्श करता है। उत्तर प्रदेश से बिहार के कितने जिले जो हैं वो उत्तर प्रदेश से सीमा शेयर करता है। तो ये वाला जो देख रहे होंगे, जो मैं ड्रॉ कर रहा हूं, ये वाले सारी सीमा उत्तर प्रदेश से टच करते हैं। आप किधर से भी ले लीजिए, यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो यहां आप देखेंगे ये वाला एक लूप होल है, यहां पर देखिएगा ये इस तरह से है, ठीक है। तो बिहार का रोहतास जो जिला है वो झारखंड और उत्तर प्रदेश दोनों को टच करता है। ये क्वेश्चन यहां से प्रश्न बन जाता है। वह जिला जो झारखंड और उत्तर प्रदेश दोनों को टच करता है वह है रोहतास। पहला क्वेश्चन। अब आइए मेन पॉइंट पर चलते हैं। मेन पॉइंट क्या है हमारा, बिहार के कौन से जिले उत्तर प्रदेश को टच करते हैं। सो पहला come first come first Rohtas, thereafter Kaimur, उसके बाद बक्सर, उसके बाद आरा, यहाँ से चल दीजिएगा रोहतास, रोहतास से गाड़ी पकड़िए कैमूर, कैमूर से बक्सर, बक्सर से आरा, आरा से कहाँ चलिएगा, आरा से सारण, जिसको आप छपरा बोलते हैं, है ना, सारण, सारण से सिवान, सारण से गाड़ी पकड़िए और सिवान के लिए पहुंचिए। सिवान से गोपालगंज और गोपालगंज से पश्चिमी चंपारण। ठीक है, तो कितने हो गए आपको, one two three four five six seven eight. तो आठ राज्य यहाँ भी है, सॉरी आठ डिस्ट्रिक्ट यहाँ भी है। One two three four five six seven and eight. There are total eight district of Bihar which touches the border of Uttar Pradesh. आप यहाँ से याद करना चाहें यहाँ से भी याद कर सकते हैं, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, आरा, बक्सर, कैमूर और रोहतास। जिधर से आपको आसानी लगे उधर से आप याद कीजिए, लेकिन इसको my dear friend एक बार प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, एक बार मैप प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। अगर प्रैक्टिस नहीं कीजिएगा तो इस तरह से सुनने का कोई फायदा नहीं है। आपको मैं बता दूंगा, लेकिन आप इसको भूल जाइएगा। एक बार जब आप अपने प्रैक्टिस कीजिएगा खुद से, तब आपको बहुत आसानी से ये समझ में आ जाएगा। चलिए, I hope यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। आपको कैसा हमारा प्रयास लग रहा है, आप अपना फीडबैक जरूर मुझे दीजिए और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कीजिएगा, सो that उनको भी फ़ायदा मिले इस वीडियो का। यह जो प्रयास है एक सेल्फलेस प्रयास है और इसमें कोई आपको हिडन चार्जेस नहीं है। आपको पूरी तरह से बिहार एग्जाम को जो देखते हुए एक अच्छा क्वालिटी मटेरियल प्रोवाइड करने की हमारी कोशिश रहेगी। चलिए, अगला जो प्रश्न है आपके लिए, वो हमने देखा कि झारखंड से कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट और उत्तर प्रदेश से कितने डिस्ट्रिक्ट और कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट। तो झारखंड से भी आठ डिस्ट्रिक्ट और उत्तर प्रदेश से भी आठ डिस्ट्रिक्ट। चलिए, अब आ, आ गया बारी वेस्ट बंगाल का। यहाँ पर घूम जाइए, अपनी निगाहें यहाँ दौड़ा लीजिए इधर उधर। अगर आप अपनी निगाहें जो कर रहे हैं उसको यहाँ पर रखिएगा। देखिए कहाँ पर मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये नहीं है, आइए यहाँ पर, यहाँ पर देखिएगा। थोड़ा सा आपसे बातें करने के चक्कर में आगे बढ़ गया मैं। अब यह आ जाइए बिहार से, यानी बंगाल का कौन कौन से जो डिस्ट्रिक्ट है, बिहार का कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट है वो बंगाल से सीमा साझा करती है। तो बंगाल से सीमा साझा करने वाला मात्र तीन डिस्ट्रिक्ट है, वो है कटिहार, फिर पूर्णिया और लास्ट में जो है किशनगंज। यहाँ से क्वेश्चन बिहार ने कई बार पूछा है। बिहार का ईस्टर्न मोस्ट, बिहार का ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? ये क्वेश्चन बार बार आता है, ध्यान दीजिएगा इसको। यही है वो किशनगंज। तो ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट जो बिहार का है वो किशनगंज है। और जब आपको मैं ज्योग्राफी पढ़ाऊंगा, ज्योग्राफी वाले कुछ और क्वेश्चन, अच्छे अच्छे क्वेश्चन जब करवाऊंगा तो उसमें आप देखेंगे आगे चल के कि बिहार का एकमात्र जिला जहां चाय का उत्पादन होता है वो किशनगंज ही है। ये सब करवाऊंगा। अभी सबसे पहले एक जनरल ओवरव्यू ले लीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनको एक जनरल ओवरव्यू भी मालूम नहीं है बिहार के बारे में, और ख़ास करके जो बिहार से बाहर वाले स्टूडेंट हैं, बिहार से बाहर वाले कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो एग्जाम देते हैं, तो उनके लिए वीडियो काफ़ी लाभदायक होने वाला है। चलिए, अब आपने देख लिया कि क्या है ये। अब उसके बाद हम चर्चा करेंगे कि नेपाल यानी नेपाल से सटे हुए कौन कौन से हैं। तो नेपाल से सटे हुए सब, तो एक बार यहाँ से देख लीजिए। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, इसको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। झारखंड से टच करता हुआ, उत्तर प्रदेश से टच करता हुआ, पश्चिम बंगाल से कटिहार, पूर्णिया और किशनगंज। राज्य की सीमाओं को स्पर्श करने वाला एकमात्र देश वो है नेपाल। नेपाल से सटे बिहार के जिले। अब यहाँ पर चलते हैं। तो सबसे पहले इसको रब करने लेने दीजिए, सो that picture आपको मैप जो है वो क्लियर रहे। आइए अब हम बात करते हैं नेपाल से। तो थोड़ा सा यहाँ देखिएगा, ये वाला एरिया जो मैं ड्रा कर रहा हूँ उसको ध्यान से देखते रहिएगा, नज़र हटाइएगा तो ख़त्म हो जाएगा खेला। यहाँ से चलते हैं, एक साइड से कहीं भी चलिएगा। देखिए मैप रीडिंग का एक थंब रूल होता है, कभी भी चलिए तो एक साइड से चलिए, यानी कि चार डिस्ट्रिक्ट यहाँ से याद कर लीजिए, चार डिस्ट्रिक्ट वहाँ से याद कर लीजिए, तो कभी भी याद नहीं होगा। पहला पश्चिमी चंपारण यानी वेस्ट चंपारण, पूर्वी चंपारण, ठीक है। कौन कौन हो गया? चंपारण को दो भागों में डिवाइड किया हुआ है, तो यानी पूर्व पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण। फिर उसके बाद कौन सा आ जाता है? सीतामढ़ी, उसके बाद मधुबनी, उसके बाद सुपौल, अररिया और किशनगंज। One two three four five six और सेवन। तो ये तो बहुत आसानी से आपको याद हो जाएगा बिहार का टोटल अड़तीस डिस्ट्रिक्ट। अगर आपने आठ यहाँ याद कर लिया, आठ यहाँ याद कर लिया, तीन यहाँ याद कर लिया, तो कितने हो गए? आठ तीन चौबीस और दो छब्बीस, छब्बीस डिस्ट्रिक्ट तो ऐसे ही याद हो गए। और सेंटर का आप अगर बारह याद कर लीजिए तो अड़तीस टोटल याद हो गए। तो मैंने कहा ना आपको एकदम पूरी लूसिड तरीके से वो वाला वीडियो जो मैप वाला वीडियो है उसमें समझाया हुआ है, आप वहाँ भी जाकर देख सकते हैं। एनीवे मैंने आपको यहाँ भी कवर कर दिया है, तो अब आप चाहें तो इसी में आप बना सकते हैं।
तो अब आपको हम बात कर रहे थे कि बिहार का वो कौन सा डिस्ट्रिक्ट जिला जो नेपाल से टच करता है, तो वो है पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। बिहार का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो किशनगंज है। एकमात्र जिला जहां चाय का उत्पादन होता है वो किशनगंज है। जूट का भी उत्पादन यहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है। चलिए स्टिक करते हैं क्वेश्चन की तरफ, जो भी क्वेश्चन यहाँ दिए हुए हैं उसी की तरफ बढ़ते हैं, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। एक जनरल व्यू हम दे रहे हैं। भारत के कुल क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो भारत का कुल क्षेत्रफल में इसका प्रतिशत, यानी ये एक मैप देख लीजिए, तो भारत का जो क्षेत्रफल है उसमें बिहार का पोजीशन क्या है, तो बिहार का जो प्रतिशत है क्षेत्रफल का वो है दो दशमलव आठ छः प्रतिशत। कितना है क्षेत्रफल? दो दशमलव आठ छः प्रतिशत इसका क्षेत्रफल है। अगर हम बिहार के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो बिहार का कुल क्षेत्रफल कितना आता है, कोई बता सकता है? चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर, याद रखिएगा इसको। बिहार का कुल क्षेत्रफल चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर पड़ता है, जो कि भारत का कुल प्रतिशत में अगर देखेंगे तो दो दशमलव आठ छः प्रतिशत पड़ता है। ठीक है, यहाँ से एक चीज़ और हम बता दें, थोड़ा सा आगे बढ़ने से पहले, ये सारे क्वेश्चन को करने से पहले थोड़ा सा और चर्चा करना मैं चाहूँगा। इसको थोड़ा सा डिलीट कर लेने दीजिए सो that हमारे पास स्पेस मिल जाए, है ना। ओके, अब आइए, अगर आपको अक्षांशीय विस्तार, यहाँ यहीं पर चर्चा कर देता हूँ मैं, यहाँ लिखा हुआ नहीं है फिर भी चर्चा मैं कर देता हूँ। अक्षांशीय विस्तार, अक्षांशीय विस्तार मतलब लैटिट्यूड, ठीक है, इंग्लिश में उसको बोलते हैं। तो अक्षांशीय विस्तार अगर आपसे पूछ दे बिहार का अक्षांशीय विस्तार, अगर आपको अक्षांशीय विस्तार पूछ दे तो अक्षांशीय विस्तार बिहार का क्या है, ये होता है अक्षांशीय विस्तार। ठीक है, लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड आपने पढ़ा होगा। तो बिहार का जो अक्षांशीय विस्तार है वो है चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड। ठीक है, चौबीस डिग्री चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड से लेके सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट और पंद्रह second north. My dear friend, इसको याद रखिएगा, चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड, ठीक है, दस सेकंड से लेकर के सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड नॉर्थ, और ये होता है लॉन्गिट्यूड। ठीक है, ये क्या होता है? लॉन्गिट्यूड। अब लॉन्गिट्यूड की अगर हम बात करें तो यहाँ देखिएगा, ये वाला जो लाइन है, यहाँ से ये वाला लाइन, ये लॉन्गिट्यूड हो गया, और ये वाला लेटा हुआ जो लाइन है वो लैटिट्यूड हो गया, यानी अक्षांश हो गया। तो अक्षांशीय विस्तार चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड से लेकर सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड उत्तरी अक्षांश। वहीं देशांतरीय विस्तार अगर पूछेगा तो देशा देशांतरीय विस्तार है तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकंड, यहां से लेकर के अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकंड। I hope ये पिक्चर क्लियर होगा आपको। चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड, चौबीस बीस दस, और यहाँ सत्ताईस इकतीस पंद्रह, और वहीं देशांतरीय विस्तार तिरासी उन्नीस पचास से लेकर के अट्ठासी सत्रह और चालीस पूर्वी देशांतर, इसको क्या बोलते हैं? ईस्ट, और ये नॉर्दर्न। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हमारा हमारा जो पूरा राज पूरा देश जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। सो, यानी नॉर्थ ईस्ट। यहाँ पर देखिए, सो लैटिट्यूड आपने देखा, लॉन्गिट्यूड आपने देखा, कुल क्षेत्रफल की अगर आपको बात करेगा, कुल क्षेत्रफल आपको मालूम है, कुल क्षेत्रफल कितना है? चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। कितना है क्षेत्रफल? चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर। यहीं पर चर्चा कर देता हूं मैं थोड़ा सा और। लंबाई, अब लंबाई में अगर पूछे बिहार की कुल लंबाई कितनी है, तो एक चीज देखिएगा, बिहार का जब लंबाई आपसे पूछेगा ना, तो बिहार की जो लंबाई होगा वो यहां से इस तरह से होता है, यानी बिहार की जो कुल लंबाई है उत्तर से दक्षिण, बिहार की जो कुल लंबाई है वो इस तरह से होगा। ये ऊपर वाला पोर्शन क्या होता है? नॉर्थ, ये साउथ। तो जो बिहार की कुल लंबाई है वो कितना है? तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। कितना है बिहार की कुल लंबाई? तो जब भी लंबाई पूछेगा तो उत्तर से दक्षिण वाला मेजरमेंट बताइएगा, और ये है तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर। वहीं बिहार का कुल चौड़ाई पूछ दे तो चौड़ाई होता है पूरब से पश्चिम वाला एरिया, तो कुल चौड़ाई है चार सौ तिरासी किलोमीटर। कितना है? चार सौ तिरासी, यानी पूरब से पश्चिम वाला अगर भाग देखें तो चार सौ तिरासी और उत्तर से दक्षिण वाला भाग देखें तो तीन सौ पैंतालीस, यानी कुल लंबाई तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर और चौड़ाई चार सौ तिरासी किलोमीटर। तो यानी कह सकते हैं क्या हम कि बिहार की जो चौड़ाई है is greater than लंबाई, बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि चौड़ाई कितना आपको पड़ रहा है चार सौ तिरासी किलोमीटर और लंबाई कितना पड़ रहा है तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर, राइट। अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछेगा तो क्या बना देंगे? बिल्कुल बनना चाहिए आपसे। एक क्वेश्चन और बनता है, एक बेसिक सा क्वेश्चन बनता है कि above mean sea level, above mean sea level कहने का मतलब समुद्र तल से, अगर समुद्र है ये तो समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई कितनी है। जब भी आप रेलवे स्टेशन पर गए होंगे अगर मेन मेन रेलवे स्टेशन या कहीं भी देखेंगे तो रेलवे स्टेशन पर पक्का ये रहता है कि समुद्र तल से ऊंचाई, तो कभी इसके बारे में सोचे हैं? तो समुद्र तल से ऊंचाई बिहार का जो है वो है एक सौ तिहत्तर फीट। ठीक है, एक जनरल क्वेश्चन है। समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई, समुद्र तल से बिहार की ऊंचाई एक सौ तिहत्तर फीट है। ठीक है, आपको रेलवे स्टेशन पर मिल जाएगा। अगर सामान्य वर्षा पूछता है, सामान्य वर्षा अगर पूछेगा तो थोड़ा सा भिन्नता आएगा, लेकिन ग्यारह सौ से लेकर के इसमें आपको कहीं कहीं बारह सौ पाँच मिलीमीटर रहेगा या बारह सौ पचास भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये है वहाँ का नॉर्मल मिलीमीटर, इसको बोलते हैं। सो बारह सौ पाँच मिलीमीटर वर्षा होता है। इसका रेंज है, ज़रूरी नहीं कि इतना ही हो, ये रेंज में पड़ता है। तो एक हज़ार से भी अगर रहेगा बारह सौ पचास तो आप इसका आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, तो ये मोटा मोटी कुछ क्वेश्चंस। इसके अलावे अब हम चलते हैं जो आगे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो I hope यहाँ तक आपको कोई क्लियर कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। ठीक है, अगर जहाँ कहीं भी अगर आपको दिक्कत होता है तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, हम वहीं पर क्लियर करेंगे। तो अब तक हमने देखा कि भारत के कुल क्षेत्रफल जो है उसका प्रतिशत जो है वो दो दशमलव आठ छः प्रतिशत, which is corresponding to ninety four thousand one hundred sixty three square kilometre. कुल वन की बात करें तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कुल वन की अगर हम बात करें तो वो हो जाता है सात दशमलव सेवन सिक्स प्रतिशत। सिक्सटी सिक्स bpsc में भी क्वेश्चन पूछा हुआ है। बिहार की जलवायु जो है वो मानसून जलवायु है। बिहार का सबसे बड़ा नदी जो है वो गंगा है, जो कि बिहार को दो बराबर भागों में यूँ कह सकते हैं कि नॉर्दर्न और सदर्न पार्ट में डिवाइड करता है। क्या है? गंगा है। और सबसे गर्म कुंड जो है वो कौन सा है? बिहार में बहुत सारे कुंड हैं और उसमें ब्रह्मा कुंड जो कि राजगीर में है, कहाँ पर पड़ता है? राजगीर में है। और इस ब्रह्मा कुंड जो है बिहार में वो सबसे गर्म है। सर्वाधिक पाई जाने वाला अगर मिट्टी की बात करें तो बिहार में सर्वाधिक पाई जाने वाला मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है। वहीं सर्वाधिक खाद्य फसल यानी सबसे ज़्यादा खाने वाला कंज्यूम किया जाने वाला जो फसल है वो है चावल। बिहार में सबसे ज़्यादा चावल को कंज्यूम किया जाता है। तो एक बार फिर से ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे प्रमुख खाद्य फसल चावल, सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी जलोढ़, सबसे गर्म कुंड ब्रह्मा कुंड, सबसे बड़ी नदी गंगा नदी, जलवायु मानसूनी, कुल वन का जो प्रतिशत है वो सात दशमलव सात छः प्रतिशत, कुल क्षेत्रफल प्रतिशत में भारत के तो दो दशमलव आठ छः प्रतिशत। वहीं बिहार का कुल क्षेत्रफल चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ स्क्वायर किलोमीटर।
रैपिड चलेंगे। रैपिड में आपने देखा, अगर वहीं आपसे लंबाई पूछता है तो लंबाई तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर, और वहीं चौड़ाई अगर पूछता है तो चौड़ाई चौड़ाई चार सौ तिरासी किलोमीटर, राइट। ये वाला क्वेश्चन पूछता बार बार, अक्षांश और देशांतर वाला, तो याद रखिएगा। अक्षांश जो है वो क्या है, चौबीस डिग्री बीस मिनट दस सेकंड से लेकर सत्ताईस डिग्री इकतीस मिनट पंद्रह सेकंड तक। वहीं देशांतर अगर पूछे तो देशांतर कितना है, तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से लेकर पचास सेकंड, यहाँ लिख देता हूँ देशांतर तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट पचास सेकंड से लेकर के अट्ठासी डिग्री सत्रह मिनट चालीस सेकंड ईस्ट है होता है। ये देशांतर हमेशा ईस्ट होता है और अक्षांश हमेशा नॉर्थ होता है, ठीक है। आइए, सो नॉर्थ ये हेमिस्फीयर और ये ईस्टर्न। चलिए अब आगे वाला क्वेश्चन देखते हैं, आगे क्या क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है वो ये कि तीन सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले, तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले जो है वो घटते क्रम में आपसे पूछा जा रहा है। तो सबसे बड़ा घटते क्रम में कहने का मतलब होगा कि सबसे बड़ा पहले, उसके सबसे बड़ा से जो छोटा होगा उसके बाद, और उससे छोटा जो होगा उसके बाद। तो घटते क्रम में सबसे जो बड़ा है वो है पश्चिमी चंपारण, उसके बाद गया का नंबर आता है, उसके बाद पूर्वी चंपारण का आता है। सो पश्चिमी चंपारण, गया एंड then पूर्वी चंपारण, यानी पश्चिमी चंपारण और उसके बाद गया और उसके बाद पूर्वी चंपारण, ठीक है। यहाँ से इस तरह से घुमाइए ये, राइट। सबसे कम क्षेत्रफल वाले तीन जिले, लेकिन ये वाला ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो पॉइंट आपसे पूछा है ना, इसको इसको ध्यान दीजिएगा। बढ़ते क्रम में, बढ़ते क्रम में अब आप क्या कीजिएगा, बढ़ते क्रम में यानी सबसे पहले सबसे छोटा, उसके बाद उससे बड़ा, उसके बाद उससे बड़ा। तो सबसे छोटा कौन सा आता है आपको मालूम है, यहाँ देखिएगा, आपको दिखा रहा हूं मैं, ये है शिवहर, और शिवहर जिला जो है वो बिहार का सबसे छोटा जिला है। उसके बाद यहाँ देखिएगा जहानाबाद से एक कट के अलग हुआ है, वो है अरवल। अरवल उसके बाद छोटा जिला है। और उसके बाद आपको मिलेगा शेखपुरा। शेखपुरा देखिएगा कहाँ है, नालंदा के पास है। नालंदा और लखीसराय के बीच में ये शेखपुरा पड़ता है, ठीक है। आप इस तरह से बाकी सारे क्वेश्चनों को भी कर सकते हैं कि कौन कौन से जो बॉर्डर है इस तरीके से ऐसे। तो आपने देखा कि सबसे छोटा शिवहर, then Arwal, then Sheikhpura. सभी का लोकेशन देख लीजिए, शिवहर, अरवल और शेखपुरा। तो आइए अब हमने जो सेंसस वाले प्रश्न जो किए थे लास्ट वीडियो में उसका एक बार रिवीजन कर लेते हैं मैप के थ्रू। आपको मैंने सारा डाटा एकत्रित करके दे दिया था, अब उसको थोड़ा सा रिवीजन एक बार मैप के थ्रू कर लीजिए। चलिए एक साइड से पहले हमने डिवाइड कर देते हैं, इसको एक साइड से डिवाइड कर दिए, थोड़ा सा इसको राइटिंग वाला लाने दीजिए। ओके, are you ready? देखिए गाइज, थोड़ा सा अपने आप को रिफ्रेश रखें, बस ये लास्ट होने वाला है, वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करूँगा। तो ये लास्ट है और बहुत इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज़ पे अटेंशन। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, इसको थोड़ा सा एक साइड इधर पढ़ेंगे और एक साइड इधर पढ़ेंगे। ओके, आइए यहाँ पर चलते हैं, सबसे पहले पूर्णिया से स्टार्ट करते हैं। ओके, तो पूर्णिया की अगर हम बात करें तो यहाँ सबसे पहले क्वेश्चन आ रहा है आपको, न्यूनतम साक्षरता वाला जिला। न्यूनतम साक्षरता वाला जिला जो है वो है पूर्णिया। तो अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि सर मैक्सिमम साक्षरता वाला जिला कौन सा है। मैक्सिमम लिटरेसी यानी मिनिमम लिटरेसी तो आपने बता दिया सर पूर्णिया में, तो मैक्सिमम लिटरेसी कहाँ पर होगा सर? मैक्सिमम लिटरेसी होगा सर रोहतास में। कहाँ पर होगा? रोहतास में। मैक्सिमम लिटरेसी रोहतास में, यानी सबसे अधिक साक्षरता रोहतास में। न्यूनतम पुरुष साक्षरता कहाँ पर है सर? तो पूर्णिया में। तो सर अब आपका अगला प्रश्न होगा कि सर न्यूनतम पुरुष साक्षरता तो पूर्णिया में है, तो मैक्सिमम पुरुष साक्षरता कहाँ पर है सर, यानी अधिकतम पुरुष साक्षरता कहाँ पर है? तो वो होगा रोहतास में है। सर अधिकतम महिला साक्षरता कहाँ है? तो महिला साक्षरता है सर आपको रोहतास में। तो अगला प्रश्न आपसे दिमाग में आना चाहिए कि सर न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? न्यूनतम साक्षरता महिला, न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला है सर सहरसा। तीन प्रश्न क्लियर हो गया, यहां तक कोई दिक्कत? फिर से एक बार रिपीट कर दूं, कोई नहीं। देखिए पहला, सबसे कम साक्षरता वाला जिला तो सर पूर्णिया। सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला बिहार का सर रोहतास। एक प्रश्न। दूसरा, सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला तो सर फिर से पूर्णिया। सबसे अधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला तो सर फिर से रोहतास। सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला तो सर सहरसा। पूर्णिया खत्म हो गया, सहरसा सबसे कम महिला साक्षरता, ये क्वेश्चन याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सबसे कम महिला साक्षरता वाला जिला सहरसा। सबसे अधिक महिला साक्षरता वाला जिला तो सर रोहतास। तीन question kill. Now come to the next question. ये हो गया आपका लिटरेसी वाला।
आइए अब आते हैं, अगला प्रश्न है लिंगानुपात। लिंगानुपात आपको मालूम है, महिलाओं की संख्या ओवर the thousand पुरुष, जितना भी महिलाएं आ जाएंगे थाउजेंड पुरुष पर उसको लिंगानुपात बोला जाता है। अब आपसे क्वेश्चन है सर, सबसे कम लिंगानुपात वाला बिहार का कौन सा जिला है? तो वो है सर मुंगेर। सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है सर मुंगेर। तो प्रश्न फिर बन रहा है आपको दिमाग में कि सर सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है सर? तो वो है गोपालगंज। सारा डाटा मैं नहीं बताऊंगा आपको, डाटा ऑलरेडी बता दिया है, उसको एक बार जरूर जाकर वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो गोपालगंज में सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला। फिर से यही एक प्रश्न आपको दिमाग में आ रहा है, सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन है सर? दशकीय वृद्धि दर मतलब एक जनसंख्या अगर दो हज़ार एक में हुआ है तो अगला जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह में हुआ, तो इस दस साल में जो टोटल पॉपुलेशन वृद्धि हुआ, ग्रोथ हुआ, उसको दशकीय वृद्धि बोलते हैं। तो सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला है सर गोपालगंज। तो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा सबसे अधिक जनसंख्या दशकीय वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है सर? तो सबसे अधिक दशकीय यानी दस साल में वृद्धि होने वाला जिला जो है वो लालू प्रसाद जी का क्षेत्र है, तो वो मधेपुरा। यहाँ पर देखिएगा ये क्या है, मधेपुरा में सबसे अधिक दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये आपने देख लिया कि लिंगानुपात सबसे कम कहाँ पर है, मुंगेर में, और सबसे अधिक कहाँ पर लिंगानुपात, गोपालगंज में। सबसे अधिक दशकीय वृद्धि दर तो मधेपुरा और सबसे कम दशकीय वृद्धि दर तो गोपालगंज। ये हो गया, ये क्लियर, ये क्लियर, ये क्लियर, ये क्लियर, ये भी क्लियर। क्षेत्रफल पर बात करते हैं। अभी जस्ट आपने देखा सबसे अधिक क्षेत्रफल किसका है सर, तो पश्चिमी चंपारण का, और सबसे छोटा क्षेत्रफल किसका है सर, तो सबसे छोटा जिला ये सर शिवहर है। तो सबसे कम क्षेत्रफल शिवहर, सबसे अधिक क्षेत्रफल पश्चिमी चंपारण। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला, जनसंख्या घनत्व किसको बोलते हैं, वन स्क्वायर किलोमीटर पर रहने वाले लोगों को हम जनसंख्या घनत्व बोलते हैं। तो सबसे कम जनसंख्या, सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व किसका है सर, तो जिसका क्षेत्रफल सबसे कम है वहां पर है, वो है शिवहर में। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व कहाँ है सर, यानी सबसे कम लोग कहाँ पर रह रहे हैं साहब, न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला है कैमूर। सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला शिवहर, सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला तो कैमूर, राइट। अब आइए बात करते हैं, ये हो गया।
न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला, जनसंख्या घनत्व अलग है, जनसंख्या अलग है। न्यूनतम जनसंख्या वाला सबसे कम जनसंख्या कहाँ पर है साहब? तो शेखपुरा में है। कहाँ पर है सर? शेखपुरा में। ठीक है, तो शेखपुरा में जो कि नालंदा और लखीसराय के बीच में है, आप कह सकते हैं, तो शेखपुरा में सबसे कम जनसंख्या है। तो सवाल उठ रहा होगा कि सबसे अधिक जनसंख्या कहाँ है, तो वो है पटना में, और यही एकमात्र जो जिला है जो महानगर है। ठीक है, तो आपने देखा, तो इस तरीके से एक ओवरव्यू आपका जनसंख्या वाला भी खत्म हो जाता है। तो I hope इन दोनों वीडियो को अगर आप वॉच कर लेते हैं तो एक ओवरव्यू क्वेश्चंस और यहाँ से दो चार क्वेश्चंस आपको जरूर फंसेंगे। तो इसी तरह से वीडियो को पसंद करते रहिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनको फ़ायदा मिले। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, सो that आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। जल्द मिलते हैं फिर एक बार Bihar special के एक न्यू एडिशन के साथ। टिल then आप रिवाइज कीजिए। धन्यवाद।